दावल गांधी जब अविश्वास प्रस्ताव को लेकर सरकार से सवाल पूछ रहे थे तो उन्होंने मनेपूर मुद्धे पर बेबाग तरीके से बोला और कहा कि ग्रेह मंत्रे और प्रधान मंत्री ने भारत माता की हत्या के तरी मंत्री ने मनिपूर मुद्धे में हुए नसलिय हिंसा पर अपना दुख व्यक्त किया राहूल गांधी द्वारा किये गए मनिपूर दौरे को अमिच्सा ने एक सरहन्य कदम बताया लेकिन फिर अमिच्सा ने ये भी कहा कि इस दौरा ने इस हिंसा में आग में घी डालने का काम किया मनिवर अब तक 152 लोग मारे गए इसमें कोई छुपाने की जरूरत नहीं है ये सूस्यल मीडिया के जमाने में छीप भी नहीं सकता है और हमारा स्वभाव भी छीपाने का नहीं मनिवर 152 लोग मारे गए इसकी एनालिसिस क्या है मई में 107 मारे गए मई में आज हम अगस्त में जून में 30 मारे गए जुलाई में 15 मारे गए और अगस्त में अगस्त में अब तक 4 मारे गए मैं इसके माद्यम से एक कहना चाहता हूं मनेवर की हिंसा धिरे धिरे कम हो रही है हम हिंसा में की आग में तेल डालने का काम न करे विस्तार रूप से ग्रिमंत्री अमिच्छा ने राहुल गांधी के उस दोड़े का ब्योरा दिया और कहा कि किस तरह से राहुल गांधी ने जान बूच कर केंद्र और मनिपूर सरकार को परिशान किया ग्रिमंत्रे अमिट्सा ने कहा कि हमने राहुल गांधी को चोला चांदपूर जाने के लिए हेलिकप्टर की सुधा देने की बात कही। मगर राहुल गांधी ने कहा कि हमें बायरोड जाना है। जब पुलीस ने उन्हें रोका तो उन्होंने ओल इंडिया लाइव करके पूरे भारत को ये नायक तक दिखाया और दूसरे दिन हेलिकप्टर से चले गए। मैं रोड से जाओं। पुलीस ने रोकना पड़ा। फिर तीन गंटे तक औल इंडिया लाइव कराकर ये नाटक देश को दिखाया। और फिर चार बजे दूसरे दिन हेलिकप्टर से चले गए। भई हेलिकप्टर से चले जाते तो क्या पत्ती थी। हमने सुरक्षा की पूरी वेवस्ता की थी। परन्तु इस प्रकार की काम करने के लिए वहाँ जाना इसको पोलिटिक्स कहते हैं गगवजी।